Hello students, welcome to MK maths world. Students, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू, और जो हमारे साथ नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई स्टडी बेस्ड वीडियो आप तक पहुंच पाए।
नाउ स्टूडेंट, हम एट्थ क्लास का इलेवन चैप्टर कर रहे थे Algebraic Expressions. आज हम उसके नेक्स्ट सम करेंगे। नाउ स्टूडेंट 11.3 एक्सरसाइज का फर्स्ट सम देखो, divide 18 x cube y by minus six x Y की पावर टू। तो यहाँ पे इन दोनों को हमने क्या करना है, डिवाइड। तो स्टूडेंट डिवाइड में फर्स्ट जो है टर्म उसको ऊपर रखेंगे और second minus six x Y square को डिनोमिनेटर में नीचे, ठीक है। ऐसे करते हैं ना डिवाइड का जब करना है हमने। तो ये जो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट्स जो हैं इनको कटिंग हो रही है सिक्स के टेबल में, एटीन कहाँ पे आ रहा है, थ्री पे, ठीक है, ये कट गया, माइनस थ्री आ गया यहाँ पे, ठीक है। नाउ वेरिएबल्स की टर्न, वेरिएबल में स्टूडेंट आपने फॉर्मूला याद किया होगा, किए हुए हैं पहले भी आपको करवाए हैं। देखो जब भी बेस सेम हो, ठीक है, और मल्टीप्लाई का साइन हो तो पावर्स क्या हो जाती हैं, ऐड, ठीक है। लेकिन अगर डिवाइड में हो तो पावर्स क्या हो जाती हैं, माइनस। क्लियर। ये डिवाइड में है ना, बेस सेम है लेकिन पावर्स क्या हो गई, सब्ट्रैक्ट। मल्टीप्लाई है बीच में, बेस सेम है तो पावर्स क्या हो जाती हैं, ऐड। क्लियर। अब यहाँ पे डिवाइड का सम है तो पावर्स जो है सेम बेस जिनके हैं, जैसे ये x और x, यहाँ पे x की पावर थ्री है और एक x कट गया इसके साथ, कितने माइनस हो गया ना वन, तो कितने बच गए x की power two. Clear. Next y देखो यहाँ पे y अब ऊपर वन है, नीचे टू, बड़ी पावर नीचे है ना, तो ये नीचे के साथ माइनस हो जाएगा तो नीचे ही रहेगा, y कितना बच गया वन, ठीक है। आप इसको दूसरी तरह भी कर सकते हो, जैसे माइनस थ्री आया था, ठीक है, तो माइनस थ्री एक्स कितने हैं ऊपर, एक्स थ्री टाइम्स हैं, वाई वन टाइम, नीचे एक्स और वाई टू टाइम, तो यहाँ पे एक वाई के साथ एक वाई कट गया, एक एक्स के साथ एक एक्स कट गया, है ना, तो बचा क्या, माइनस थ्री एक्स की पावर टू और नीचे वाई, ठीक है। तब भी आंसर देखो सेम ही आ रहा है वही। It means आप किसी भी तरह से इसको कर सकते हो, अलग अलग लिख के ऐसे खोल के पावर्स को कटिंग करनी है तो वैसे कर लो, अगर आपको सीधे ही ऐसे कटिंग कर, आती है, सब्ट्रैक्ट करना ही है सिंपल, बेस सेम है तो पावर्स को, ठीक है, एक्स वाले को एक्स के साथ, वाई वाले को वाई के साथ, ठीक है, तब भी आंसर वही आएगा। क्लियर? नाउ फर्स्ट का second part, minus thirty six x square y z की पावर थ्री, इसको किससे डिवाइड करना था, twenty seven x y z के साथ, तो ओवर में लिख लिया इनको, ठीक है, हम सोल्यूशन ही कर रहे हैं ओनली इसका। तो यहाँ पे कटिंग हो रही है कौन से टेबल में, देखो थ्री के टेबल में, नाइन के टेबल में भी हो रही है, नाइन फोर ज़ा, ठीक है, थर्टी सिक्स और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। नाउ यहाँ पे आ गया हमारे पास minus four by three, numerical coefficient तो आ गया। अब जो वेरिएबल्स हैं उनको देखें, ठीक है, यहाँ पे x की पावर टू है तो नीचे वन, एक x कैंसिल हो जाना ना, माइनस हो जाना ऊपर जाके या कट जाना, तो कितने x बच जाने हैं, एक। Y एक ही है तो वो कट गया उसके साथ, z जो है यहाँ थ्री है और यहाँ वन, माइनस हो जाएगा, कट जाएगा एक, तो कितने बच गए, z की पावर टू। ये आ गया सेकंड पार्ट का आंसर। इजी है ना। नेक्स्ट थर्ड पार्ट में thirty nine a square b square c को बाय किससे करना है, minus twenty six a b के साथ डिवाइड, ठीक है। ये फर्स्ट मोनोमियल को सेकंड मोनोमियल के साथ डिवाइड करेंगे, तो ऐसे इनको लिख लोगे डिवाइड में, ठीक है। ये कटिंग हो रही है थर्टीन के टेबल में, थ्री पे थर्टी नाइन और ये टू पे, है ना। कितना आ गया, माइनस थ्री बाई टू। अब ये तो हो गया न्यूमेरिकल, ठीक है। नाउ वेरिएबल जो है उनकी कटिंग कैसे, ये ए की पावर टू है और यहाँ पे वन, ये कट गई, एक माइनस हो गई, ठीक है, तो ए की पावर एक ही बची, एक ही ए बचा। बी भी यहाँ पे टू है ऊपर और नीचे वन, ये कटिंग होके माइनस हो गया वन बी, कितना बच गया, एक बी बच गया। तो सी तो नीचे कोई नहीं है तो वही रहेगा एक, तो ये आ गया minus three over two A B C answer. Clear.
Now first का लास्ट फोर्थ पार्ट देखो, four by seven P square Q square R को minus four by five P Q R की पावर टू के साथ डिवाइड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट्स हैं वो देखें कैसे लिखोगे इनको, फोर बाई सेवन। अब जब भी स्टूडेंट डिवाइड में हो और फ्रैक्शन हो, ठीक है, तो उसको जब मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो फ्रैक्शन जो है वो है क्या हो जाती है, रेसिप्रोकल उलट जाती है, फाइव बाई फोर आ जाएगा यहाँ पे, माइनस का साइन तो ऊपर ही रहना है, ठीक है। तो ये फोर के साथ फोर वन के टेबल में कट गया, फाइव बाई सेवन आ गया यहाँ पे न्यूमेरिकल कोफिशिएंट इसका। Now variables जो हैं वो ये पी के साथ वन पी माइनस हो जाना, वन पी बच जाना, ठीक है। क्यू के साथ भी वन क्यू सब्ट्रैक्ट होके वन क्यू बच गया। आर अब नीचे है पावर तो ध्यान रखना है आर कहाँ जाएगा, नीचे कटिंग होके, ठीक है, नीचे सब्ट्रैक्ट होगा जाके तो वन आर नीचे बच गया। तो यहाँ पे हमारे पास आंसर आया कितना, minus five by seven P Q over R. Clear. Now student second sum देखो इसका, डिवाइड यहाँ पे पॉलिनोमियल को मोनोमियल के साथ डिवाइड करना है, ठीक है। सभी में ऐसे ये फोर पार्ट्स हैं इसके, तो सिक्स है सबसे पहले, सिक्स के साथ डिवाइड करेंगे तो सभी के डिनोमिनेटर में क्या लगा लेंगे, सिक्स सिक्स। ऐसे सभी के ओवर में पहले सिक्स लगा लोगे, फिर हर एक टर्म के नीचे अलग अलग करके सिक्स, ये कटिंग हो रही है तो कर देनी है। थ्री के टेबल में सिक्स कहाँ आता है, टू पे, ये थ्री के टेबल में यहाँ पे नाइन और सिक्स आ रहे हैं, थ्री टू पे कट रहे हैं ये, ठीक है। यहाँ पे भी थ्री के टेबल में फाइव ऊपर आ गया, नीचे टू, ये थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है। तो कटिंग करनी आती है सभी को। यहाँ बचे गया वन बाई टू एक्स की पावर थ्री, यहाँ थ्री बाई टू एक्स की power two, five by two x plus one by two. तो ये आ गया सेकंड के फर्स्ट पार्ट का आंसर। क्लियर। Now second के सेकंड पार्ट में भी सभी के डिनोमिनेटर में जिससे डिवाइड करना है थ्री ए स्क्वायर बी से स्क्वायर से, ठीक है, तो वो लिख दोगे three A square B square over three A square B square. Clear. Now देखो कटिंग हो रही है यहाँ पे थ्री के टेबल में ट्वेल्व पे थर्टी सिक्स, ठीक है, यहाँ पे थ्री के टेबल में एट पे ट्वेंटी फोर, नौ यहाँ भी हो रही है कटिंग थ्री के टेबल में फोर पे ट्वेल्व, और यहाँ पे थ्री के टेबल में टू पे सिक्स, ठीक है। नाउ यहाँ पे फर्स्ट आ गया ट्वेल्व, तो ट्वेल्व यहाँ पे वेरिएबल्स देखो ये तो कट ही गए हैं, ठीक है, ए स्क्वायर के साथ ए स्क्वायर, बी स्क्वायर के साथ बी स्क्वायर, सेम ही थे, माइनस करोगे जब इनको ऊपर जाके वेरिएबल्स को तो ज़ीरो आ जानी है, तो किसी की भी पावर ज़ीरो हो स्टूडेंट तो वन आंसर होता है उसका, है ना। नाउ नेक्स्ट प्लस एट, अब यहाँ पे वेरिएबल्स देखो ए की पावर टू और यहाँ पे वन, अब वन वाली पावर नीचे आके कटिंग होगी तो वन ए नीचे बचेगा, ए की पावर वन है ना, तो ये बी की पावर टू जो है वो ऊपर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगी थ्री के साथ माइनस, ठीक है, कितना थ्री माइनस टू कितना बच गया, यहाँ ऐसे ही देखो टू बी है नीचे और ऊपर थ्री बी है, तो टू बी कट गए थ्री बी के साथ, तो कितने बी ऊपर बचने हैं वन, ठीक है, तो बी ऊपर बचा और ए डिनोमिनेटर में। क्लियर। नेक्स्ट प्लस फोर, ये ए बी ऊपर वन वन है नीचे टू टू है, तो ये ऊपर वाले नीचे के साथ एक एक कट जाएंगे, तो नीचे डिनोमिनेटर में बचेगा एक ए और एक बी, ठीक है। नेक्स्ट माइनस टू, अब यहाँ पे तो न्यूमिनेटर में कोई ए बी है ही नहीं, डिनोमिनेटर में ही है ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो वो वहीं पे रहेंगे A square B square. Clear. ये हो गया सेकंड के सेकंड पार्ट का आंसर। क्लियर स्टूडेंट, आपने पहले ऊपर स्टेटमेंट लिखनी है, हम सोल्यूशन ही लिख रहे हैं यहाँ पे। नाउ थर्ड पार्ट में पॉलिनोमियल दी हुई है, उसको डिवाइड करना है minus two Q P square R के साथ, तो ठीक है सभी के डिनोमिनेटर में ऐसे लिख दोगे minus two Q P square R, यहाँ भी minus two Q P square R, last पे भी minus two Q P square R, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पे वेरिएबल्स जो हैं उनका ध्यान रखना है, सेम सेम वेरिएबल के साथ ही सेम वेरिएबल कटिंग होगा, ठीक है। तो नाउ यहाँ पे देखो सबसे पहले तो ये कटिंग हो रही है, टू के टेबल में एट कहाँ आता है फोर पे, ठीक है, तो माइनस फोर आ गया first minus four. Now variable देखो क्यू की पावर यहाँ थ्री है तो नीचे वन, वन क्यू यहाँ पे कट जाएगा तो कितने बचने हैं ऊपर, क्यू की पावर टू बचेगी, है ना, क्यू की पावर कितनी बची टू।
यहाँ पे p की पावर टू है और यहाँ भी p की पावर टू, ये कटिंग ही होगी आपस में, ठीक है। P तो बचा ही नहीं कोई, तो r भी पूरे का पूरे कट गए, वन है तो वन ही सब्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। तो कितना बचा यहाँ पे, माइनस फोर क्यू की पावर टू। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पे टू के टेबल में कटिंग हो रही है, थर्टी टू कहाँ पे आता है, सिक्सटीन पे, ठीक है। तो माइनस, ये माइनस नीचे भी था डिनोमिनेटर में भी, माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, दो माइनस हो डिवाइड में तो वो क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, प्लस बन जाएगा, ठीक है। सिक्सटीन, ये पी की पावर थ्री, यहाँ पे पी की पावर टू, तो टू पी ऊपर थ्री से कट गए, कितने, एक ही पी बचना है, ठीक है। नेक्स्ट क्यू वन है यहाँ पे, यहाँ टू, तो कट गया वन, सब्ट्रैक्ट हो गया ऊपर जाके एक, तो एक क्यू बच गया, ठीक है। आर भी नीचे वन है और ऊपर टू है, एक आर कट जाना है ऊपर, तो कितने आर ऊपर बच जाने हैं, वन, ठीक है। नाउ यहाँ पे प्लस माइनस माइनस, ठीक है, ये ध्यान रखना है, अगर सेम साइन हो तो प्लस का साइन आएगा, डिफरेंट साइन है तो माइनस का साइन आएगा। यहाँ पे टू के टेबल में एटीन नाइन पे कट रहा है, ठीक है, तो नाइन आएगा यहाँ पे। नेक्स्ट पी कितने हैं यहाँ पे, टू और यहाँ वन, ये नीचे कटिंग होगी तो नीचे पी बचना है, ठीक है। और क्यू के साथ क्यू कट जाना, एक ही क्यू है, आर भी एक ही है, वो भी कट गया, तो minus nine by P. Next last में एट और टू हैं, टू के टेबल में एट फोर पे, ठीक है, ये डिफरेंट साइन है प्लस माइनस, तो यहाँ पे माइनस का साइन, कितना बचा फोर, और देखो पी वन है यहाँ नीचे टू, तो कट गया एक, एक पी नीचे बच गया, और क्यू आर तो न्यूमिनेटर में है ही नहीं, वो नीचे ही रहेंगे, तो four by P Q R आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आ गया हमारा थर्ड पार्ट का answer. Clear. Now last fourth part में देखो पॉलिनोमियल को माइनस फोर एक्स के साथ डिवाइड करना है, तो सभी के डिनोमिनेटर में माइनस फोर एक्स लगा दोगे, ठीक है। अब यहाँ पे कटिंग करो, कटिंग हो रही है, टू के टेबल में फोर टू पे, ये फोर के टेबल में फोर वन पे कट गया, फोर के टेबल में एट टू पे, फोर के टेबल में ये ट्वेंटी फोर सिक्स पे, ठीक है। नाउ ये बचा माइनस वन बाई टू और एक्स डिनोमिनेटर में ही है, ठीक है। ये माइनस माइनस क्या हो गए, कट गए, प्लस बन गए, सेम साइन हो तो प्लस का साइन आता है, है ना। तो यहाँ पे डिफरेंट साइन है, माइनस का आएगा। यहाँ बचा क्या, एक्स के साथ एक्स सेम ही कट गया तो वन बचा यहाँ पे, ठीक है। नाउ यहाँ पे माइनस का साइन टू, एक्स की पावर यहाँ थ्री है, यहाँ वन, तो एक एक्स कट गया, ऊपर माइनस हो गया जाके, तो एक्स की पावर कितनी बची, टू। ये माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पे सिक्स, एक्स की पावर टू है, ऊपर नीचे वन, तो माइनस होके एक एक्स कट जाना है ऊपर, ठीक है। कितने एक्स बच गए, वन। तो ये आ गया फोर्थ पार्ट का आंसर। नाउ अच्छे से प्रैक्टिस करो बेटा इन सम्स की। बेटा बुक्स के पीछे जो आंसर दिए होते हैं, कई बार वो क्या करता है, प्लस वाली जो टर्म है उसको पहले लिख लेता है और बाकी बाद में, ठीक है। तो वो भी ठीक है, गलत नहीं होगा। ऐसे भी आप लिखा रहने दे सकते हो, तो उस तरह से भी लिख सकते हो, ठीक है, दोनों तरह से ठीक होगा। अब प्रैक्टिस करो बेटा अच्छे से। कई बार आप कहते हो कि हमें कोई वीडियो नहीं मिली, तो बेटा वो कैसे मिलेंगी अगर आपने सब्सक्राइब लाइक नहीं किया होगा तो, है ना। हमारी हर एक वीडियो में लास्ट में नेक्स्ट वीडियो जो है वो अपलोड की होती है, दी होती है, ठीक है। तो वो आप वहाँ पे जाके देख लिया करो, लास्ट में आपको न्यू वीडियो जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको मिल जाएंगी वहाँ पे, ठीक है, हर एक चैप्टर्स के साथ।
तो स्टूडेंट देखा कितने इजी वे से हमने ये टॉपिक सीखा है। ऐसी और स्टडी बेस्ड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.